नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है, दुनिया की leading car making company Tesla Bharat में पूरी तरह से अपने पैर जमाने की तैयारियों में लग गई है। कंपनी ने भारत में वेंडर सेलेक्ट करने का प्रोसेस तेज कर दिया है। एक बार वेंडर सेलेक्ट हो गए तो कंपनी की तरफ से उन्हें बड़े ऑर्डर्स मिलने शुरू हो जाएंगे। TESLA कंपनी के ऑफिसर्स भारत में अपना प्रोडक्शन शुरू करने से पहले ऑटो एंसिलरी वेंडर्स के प्लांट का दौरा कर रहे हैं। इसके लिए कंपनी के ऑफिसर्स भारत की बड़ी auto ancillary company Mayur Uniquoters plant देखने जाने वाले हैं, जिसकी वजह से Mayur Uniquoters फोकस में है। आपको बता दें कि Mayur Uniquoters भारत में release paper transfer coating technology का इस्तेमाल करती है और आर्टिफिशियल लेदर बनाने वाली सबसे बड़ी कंपनी है। कंपनी पिछले 20 सालों में लगातार अपना प्रोडक्शन बढ़ा रही है। इस समय कंपनी का प्रोडक्शन हर महीने 3.05 मिलियन लीनियर मीटर्स है। कंपनी ने रिसेंटली एक पीयू कोटिंग प्लांट लगाया है जिसकी capacity 6 lakh linear metre per month है। नेक्स्ट अपडेट है, साल 2020 में 20 Large Companies में Promoters ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, जबकि 38 Large Companies में अपनी हिस्सेदारी घटाई है। जिन कंपनीज में Promoters ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है उनमें Delta Corp, Godrej Industries, Tata Consumer Products, Chambal Fertilisers, Action Construction Company और टैनला प्लेटफॉर्म शामिल हैं। इन कंपनीज में Promoters ने साल 2020 के हर क्वार्टर में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है। आमतौर पर किसी कंपनी में Promoters की हिस्सेदारी बढ़ना इन्वेस्टर्स के लिए पॉजिटिव माना जाता है, लेकिन कंपनी में Promoters की हिस्सेदारी घटना हमेशा नेगेटिव नहीं होता, क्योंकि कई बार Promoters की अपनी हिस्सेदारी रूल्स कंप्लायंस के लिए घटानी होती है। जिन कंपनीज में Promoters की हिस्सेदारी घटी है उनमें Dish TV India, Eveready Industries, Mindtree और फ्यूचर कंज्यूमर शामिल हैं। इसके अलावा बहुत सारी इंश्योरेंस कंपनीज, बैंक्स और दूसरे फाइनेंशियल कंपनीज ने रेगुलेटर द्वारा प्रिस्क्राइब्ड रूल्स को फॉलो करने के लिए Promoters की हिस्सेदारी घटाई है। इसमें Kotak Mahindra Bank, HDFC Life Insurance और एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक वगैरह शामिल हैं। अगर आप फाइनेंस से जुड़ी ऐसी ही वीडियोस डेली देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। नेक्स्ट अपडेट है, Central Government के अकॉर्डिंग Corona संकट की वजह से हजारों कंपनीज को हमेशा के लिए ताला लग गया। Corona संक्रमण को रोकने के लिए लागू किए गए लॉकडाउन की वजह से इंडस्ट्रियल सेक्टर को बड़ा लॉस हुआ है। कई छोटी मोटी कंपनीज और इंडस्ट्रीज हमेशा के लिए बंद हो गई हैं। अप्रैल 2020 से फरवरी 2021 के दौरान टोटल 10,113 कंपनीज पर हमेशा के लिए ताला लग गया। इसकी वजह से हजारों मजदूरों की भी हालत खराब हो गई है। कंपनीज में सबसे ज्यादा दिल्ली की हैं। पिछले 11 महीनों में दिल्ली में सबसे ज्यादा 2,394 कंपनीज बंद हुई हैं। इसके बाद उत्तर प्रदेश में 1,936 कंपनीज पर ताले लग गए हैं। तमिलनाडु में इसी पीरियड में 1,322 कंपनीज को अपना शटर बंद करना पड़ा है। वहीं महाराष्ट्र में 1,279 कंपनीज को ताला लगाना पड़ा है। नेक्स्ट अपडेट है, अलग अलग sectors में काम करने वाली Engineering company Craftsman Automation 15 March को मार्केट में अपना IPO लेकर आने वाली है। खबर है कि इस IPO का प्राइस बैंड 1488 टू 1490 रुपीस पर शेयर फिक्स किया गया है। इस इशू में 150 crore रुपीस का फ्रेश इशू होगा, जबकि कंपनी के करंट शेयर होल्डर्स 45 लाख 21,450 shares का ऑफर फॉर सेल रखेंगे। इस इशू में कंपनी के promoter Srinivasan Ravi one lakh thirty thousand six hundred forty shares, investor Marina three Singapore private limited fifteen lakh fifty nine thousand two hundred sixty और international finance corporation fourteen lakh fourteen thousand fifty shares बेचेंगे। इसके अलावा एक और इन्वेस्टर के गो मथेस्वरन भी fourteen lakh seventeen thousand five hundred shares बेचेंगे। कंपनी इस IPO के फ्रेश इशू से मिले पैसे का इस्तेमाल लोन चुकाने में करेगी। ये इशू 17 मार्च को बंद होगा। नेक्स्ट अपडेट है, Market Regulator SEBI ने आईसीआईसीआई में मर्ज हो चुके बैंक ऑफ राजस्थान में 3.24 crore रुपीस की वसूली मामले को लेकर छह यूनिट्स के शेयर्स और म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट को कुर्क करने का आदेश दिया है। आपको बता दें कि बैंक ऑफ राजस्थान का आईसीआईसीआई में मर्जर हुआ है। तीन करोड़ रुपए का जुर्माना नहीं देने के बाद वसूली की कार्रवाई शुरू की गई है। SEBI ने बैंक ऑफ राजस्थान के शेयर्स में कथित इनसाइडर ट्रेडिंग के मामले में इन छह यूनिट्स पर मई 2020 में ये जुर्माना लगाया था। ये units Prem Kumar Gupta, Naveen Kumar Tayal, Jyotika Sanjay Tayal, Advik textiles and real pro private limited, Kulvinder Kumar Nair और आजम मोहम्मद एहसान शेख हैं। नेक्स्ट अपडेट है, government aviation company Air India के Potential Buyers की संख्या घटती जा रही है। टाटा ग्रुप, स्पाइस जेट के प्रमोटर अजय सिंह जैसे कुछ ही खरीदार Air India को खरीदने के लिए बोली लगाने वालों में से बचे हैं। Air India की कमर्शियल डायरेक्टर मीनाक्षी मलिक के लीडरशिप वाले Air India एम्प्लॉइज का ग्रुप भी बिडर लिस्ट में अपनी जगह नहीं बना पाया। New York based Interupts Inc पहले ही Air India के बिडर्स में से अपना नाम वापस ले चुकी है। अब ये लिस्ट और भी छोटी हो चुकी है। Government Air India का sales process next financial year में पूरा करना चाहती है। नेक्स्ट अपडेट है, Specialty Chemical बनाने वाली कंपनी Laxmi Organic Industries का initial public offer आने वाला है। इसका IPO 15 March को खुलेगा और 17 मार्च को बंद होगा। कंपनी 600 crore रुपीस कलेक्ट करने की तैयारी में है। इसमें से 300 crore रुपीस का फ्रेश इशू होगा, बाकी 300 crore रुपीस के शेयर्स ऑफर फॉर सेल के तहत जारी किए जाएंगे। यूं तो लक्ष्मी ऑर्गेनिक का IPO साइज 800 crore रुपीस का है, लेकिन 200 crore rupees pre IPO placement से कलेक्ट किए गए हैं। प्री प्लेसमेंट के बाद कंपनी के इशू का साइज 800 crore रुपीस से घटकर 600 crore रुपीस रह गया है। इसकी वजह से फ्रेश इशू का साइज 500 crore रुपीस से घटकर 300 crore रुपीस रह गया है। लक्ष्मी ऑर्गेनिक ऐसे सेक्टर में बिजनेस करती है जहां पहले से ही Aarti industries, Atul fine organic industries, Navin fluorine international, SRF और ओसारी बायोटेक जैसी कंपनीज का दबदबा है। नेक्स्ट अपडेट है, crude oil का प्राइस बढ़ने का फायदा ethanol बनाने वाली Chinese companies को हो रहा है। पिछले तीन महीनों में ब्लेंडिंग के लिए ethanol की डिमांड तेजी से बढ़ी है। पिछले साल के कंपैरिजन में इस साल ऑयल मार्केटिंग कंपनीज 65% ज्यादा ethanol खरीदेंगी।
इस साल oil marketing companies 283 crore litre ethanol खरीदेंगी। आपको बता दें कि पिछले साल कंपनीज ने 167 करोड़ लीटर ethanol खरीदा था। सरकार ने 10 परसेंट पेट्रोल ब्लेंडिंग को पहले ही अप्रूवल दे दिया है। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू.